हलो एंड वेलकम टू फ्यूचर क्लिक्स दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nikon का Z50 Mirrorless Camera इसका हम इस वीडियो के अंदर बोडी रिव्यू करने वाले हैं यानि इस केमरे की जो बटन पोजिशनिंग है बोडी के उपर उसकी हम बात करेंगे कि किस प्रकार से केमरा किसी भी वेडिंग के अंदर या फिर किसी भी इवेंट के अंदर जब हम इस केमरे से सूट करेंगे तो इसकी जो फंक्सिनिंग है बटन की वो किस प्रकार से हम यूज में लेने वाले हैं तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिए, चैनल को सब्सकाइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के वीडियो, फोटोग्राफ इसे एलेटेड आपको इस चैनल पे मिलते रहेंगे, तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले, मैं इस केमरे के बारे में कुछ आपको और भी डिटेल देना चाहूंगा, यह जो केमरा है, October 2019 के अंदर रेलीज हुआ था, इसके साथ ही साथ यह full frame केमरा नहीं है, यह APS-C sensor के साथ में, यह क्रोफ sensor के साथ में यह केमरा आता है, और megapixel की अगर हम बात करें, तो 20.9 megapixel यह केमरा है, बाकि इसके features और specifications में, मैं next video बनाने वाला हू यह फिर इसके जो specifications है, वो क्या-क्या है, इस केमरे से हम किस परकार से work कर सकते हैं, यह फिर यह camera हमें किस परकार से work करने में मदद कर सकता है, तो आप next video का इंतजार कीजिए, जिसमें हम इसके features और specifications के बारे में जानेंगे, तो अभी हम इसका करते हैं body review, तो चलिए करते ह start, तो दोस्तो body review की अगर हम बात करें, तो यहाँ पे आपको Nikon और Z50 यहाँ पे यह इसकी brand की beijing आपको यहाँ पे मिल जाती है, सामने की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको lens को release करने के लिए एक button मिलता है, इसके अलावा अगर हम बात करें इसके left hand side की, तो यहाँ यहाँ पे आपको mic input के लिए एक port दिया गया है, और इसके नीचे अगर हम बात करें तो HDMI यानि mini HDMI के ports यहाँ पे आपको external connectivity के लिए दिये जाते हैं, बात करें इसके top end side की तरफ, तो दोस्तों यहाँ पे आपको on off का button मिल जाता है, साथ ही साथ जो subtle release button होता है वो भी आपको इसी पे मिल जाता है, इसके अलावा movie को record करने के लिए button आपको यहाँ पे मिल जाता है, ISO का shortcut button आपको यहाँ पे मिल जाता है, इसके अलावा exposure का भी एक button आपको यहाँ पे मिल जाता है, बात करें इसके dial buttons की, तो यहाँ पे आपको drive mode मिल जाता है, जिसमें आप manual, auto, इसके अलावा दो आपको user और इसके अलावा आपके पास effect mode भी इस camera में available है तो यहां से आप इस camera को जिस भी mode के अंदर चलना चाते हैं उसमें आप इसको select कर सकते हैं इसके अलावा दोस्त आपको इसी dial button के नीचे यहां पे एक button और मिलता है जो की switch button है आप camera को photo के लिए use करते हो या फिर वीडियो के लिए use करना चाते हो तो यहां से आप direct इसको switch कर सकते हो photo और वीडियो के लिए इसके अलावा यहां पे आपको एक dial button और मिलता है जिससे आप shutter speed को control करते हैं और यहां पे अगर हम बात करें तो आप external mic या फिर external flash यूज में ले सकते हैं यहां पे आपक इसके अलावा अगर हम बात करें इधर तो दोस्तो इस camera में आपको inbuilt face का option मिलता है आपको यहां पे यह जो button है यह release करने का button है तो दोस्तो अब बात करते हैं इसके सामने की जो position है वहां पे कह कह आपने को मिल रहा है तो दोस्तों यहां पे आपको सामने fn1 और fn2 यह दो बटन को प्रेस करने से आपको मिल जाती है वो direct setting इसके अलावा यहाँ पर सामने आपको एक dial बटन और दिया जाता है जो कि aperture को control करने के लिए होता है और अगर हम बात करें इसके नीचे की तरफ तो यहाँ पर आपका battery compartment होता है जिसमें आपकी battery लगती है और साथ यहाँ पर आपको memory card का भी एक slot मिल जाता है इसमें आपको SD memory card और या फिर UHS-1 का जो memory card होता है वो आप इस camera में use कर सकते हैं इसमें single slot ही है memory card का इसके लावा बैटरी की अगर हम बात करें तो बैटरी आपको मिल जाती है यहाँ पर बैटरी का जो model है वो है EN EL25 और इसका जो backup है वो ल बाग बाग 75 minutes वीडियो के अंदर आप इसको चला सकते हैं अब दोस्तों बात करते हैं इसके front side की क्योंकि यही area functional area होता है हम camera को ज्यादा तर इसी area में इसकी जो functioning होती है उसको use में लेते हैं तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक button मिलता है जो की switch button है between आपकी LCD और viewfinder के ब परक करना है तो इसको यह switch करता है जैसे इसको मैं प्रेस करूंगा तो अभी आपकी जो viewfinder वो ओन हो गई है और जैसे मैं इसको प्रेस करूंगा तो monitor only यह आपको दिखाए दे रहा है या फिर मैं इसको एक बार फिर से प्रेस करूंगा तो यह automatic display switch हो जाता है इस setting में क्या ह होता है अभी आपको screen पर दिखाए दे रहा है और जैसे आप आंग को इस viewfinder में या इसके पास ले जाते हैं तो यह viewfinder इसका own हो जाता है इसको दूर करते ही आपको वापस monitor के उपर यह ले आएगा इसके अलावा side की अगर हम बात करें यह जो button है यह जो viewfinder है इसको control करता है इसके अलावा दोस्तो viewfinder की अगर हम बात करें तो इस camera के अंदर electronic viewfinder आता है यहाँ पे आपको autofocus lock करने का button मिलता है बात करें screen की तो यह जो screen है 3.2 inch यानि 8 cm की यह screen है जो की TFT screen के साथ में आती है यानि इस screen को आप tilt भी कर सकते हैं जैसे बाहर निकाल के दिखा देता हूं आपको इसको आप tilt भी कर सकते हैं इसके अलावा अगर हम इस camera से selfie लेना चाहें तो इस camera से आप selfie भी ले सकते हैं यानि इस screen को आप नीचे करके flip कर देते हैं तो आप camera से selfie भी ले सकते हैं तो दोस्तों यह एक सांधार feature है इस camera का और यह ज़्यादतर किन लोगों के लिए काम आ सकता है केमरा वो मैं आगे बताने वाला हूं मेरा जो next वीडियो आएगा futures और specifications का तो उसमें हम बात करेंगे कि यह camera किन के लिए best रहेगा आगे हम बात करते हैं यहाँ पर आपको camera को जो भी settings से और डायक्ति ले सकते है avenue का बटन यहाँ पर मिल जाता है आपको जो भी menu की setting करनी है यहां से कर सकते है scroll करके इसके अलावा आपको यहाँ पर play का button मिलता है जो भी आपने work किया है camera में वो आपको दिखाई देता है यहाँ पर इसके अलावा यहाँ पर deliver या फिर ट्रेस का बटन भी मिल जाता है तो दोस्तों ये शांदार functioning इस camera की body के उपर है single handed यानि एक की side में आपको सारे buttons मिल जाते हैं इसके अलावा इसकी grip ये जो हाथ में हम पकड़ते हैं इसकी जो grip है वो भी काफी शांदार लग रही है मुझे क्योंकि हम जब अंगुलियां camera के अंदर डालते हैं grip में तो हमारी जो हतेली है वो पूरी भरी लगती है तो वजन इसमें कोई जादा नहीं है lightweight है हम काफी time तक इस camera को या इस camera पर work कर सकते हैं हमारा जो हाथ है या फिर जो हतेली है उसमें कोई problem नहीं होने वाली है अब बात करते हैं दोस्तों इसका जो kit lens है उसकी तो दोस्तों यह जो camera है यह दो तरह के kit lens के साथ में आता है अभी आपको यहाँ पर यह जो kit lens दिख रहा है 16-50 इसके अलावा आप दूसरा एक lens और आता है इसके साथ में वह है 16-250 तो यह दो kit lens है camera के साथ में आपको जो suitable हो वह आप खरीज सकते हो इसके अलावा दोस्तों इस camera की जो lens है उसके अंदर में आपको एक चीज और दिखाता हूं कि जब भी हम camera को on करते हैं तो अभी जो यह आप lens देख रहे हैं बिलकुल बंद हो गया है जब हम camera को start करते हैं तो आपको camera क्या बोलेगा कि पहले आप lens को open कर लीजिए जैसे मैंने अभी इसको बंद किया है और मैं camera को on करता हूं तो जैसे मैंने on किया आपकी screen पे एक message आएगा before taking photos rotate the zoom ring to extend the lens यह यह हमें बता रहा है कि आप पहले जो आपका kit lens है उसको open करिए तो यहां पे जो आप setting देख रहे हैं यह भी आपका जो lens है वो बंद है यानि moveable नहीं है आप ring को move करिए और इसको open करिए तो मैं इसको open करता हूं थोड़ा सा इसमे point लगेगा आपको open करने में थोड़ा सा आपको जोर लगाना है तो आपका lens open हो जाएगा अब वो message आपको यहां पे नहीं मिलने वाला है आप इस camera पर work कर सकते हैं रिंग को गुमा के आप zoom in zoom out कर सकते हैं तो दोस्तों यह चीज़ मुझे बहुत अच्छे लगी इस camera में कि आपका जो lens है बिल्कुल ही close हो जाता है जब हम इस camera को काम करने के बाद में समेड़ते हैं तो तो यह camera बिल्कुल ही आपको छोटा सा लगने लगेगा अपने kit lens को जब आप close कर लेते हैं तो kit lens के aperture की अगर हम बात करें तो यह dx1650 आपका lens है और 3.5 और 1.3 यह इसका maximum aperture है य आपको 3.5 का maximum aperture मिल जाएगा और अगर आपका zoom 50 focal length पे है तो वहां पे आपको maximum aperture है वो 6.3 मिलने वाला है और जो दूसरा lens मैंने आपको बताया 16-250 उसका जो maximum aperture है वो 3.5 की बजाए 4.5 और 6.3 होता है तो दोस्तों इस परकार से यह camera काफी शांदार है आप इसको ले सकते है काफी light weight है और इस camera से आप wedding वगेरा भी suit कर सकते हैं